करकराशी, सप्ता की शुरुवात में आपको करियर में बड़ी सफलता मिल सकती है, यानि सप्ता शुरू होगा और आपका करियर बेहतर होता चला जाएगा धन और मन की जो भी बाधाएं हैं, ये तमाम बाधाएं आपकी दूर होंगी, लेकिन देखिए अभी भी अपनी स्वास्त पर ध्यान बनाए रखिएगा, क्योंकि अभी भी आपका स्वास्त पूरी तरह से ठीक नहीं है प्रेम और विवाह के मामलों में आपके तेजी आती दिखाई दे रही है, अगर आप अविवाहित हैं, कोई रिष्टा जोड़ना चाहते हैं, कोई रिष्टा शुरू करना चाहते हैं, तो इस सप्ता उसमें तेजी आती हुई दिखाई दे रही है इस सप्ता विवाह के मामले में आपको विशेश लाब हो सकता है अगर विवाह तैं करना है विवाह संबंदी कोई बात करनी है तो आपको उसका फाइदा इस सप्ता में जरूर हो सकता है अगर आपकी राशी करक राशी है तो नवरात्री में आप देवी की पूजा करिएगा पीले फूलों से अगर आप पीले फूलों से देवी की पूजा पूरी नवरात्री में करेंगे तो करियर और विवाह यही दो प्रशन हैं आपके सामने ये दोनों प्रश्न आपके हल होंगे, दोनों मनों कामनाएं आपकी पूरी होंगी सो मुआर का दिन इस सप्ताह में आपके लिए सबसे ज़ादा उत्तम होगा तो आपके जो भी महत्वपूर काम हैं अगर वो आप सो मुआर के दिन निप्ताते हैं तो उसमें आपको सफलता जरूर मिलेगी